Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। 68 BPSC PT exam के टेस्ट सीरीज में आप सभी का स्वागत है। यह टेस्ट सीरीज जो चल रहा है 12 फरवरी 2023 जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक चलेगी। और इस प्रैक्टिस सेट की खास बात है कि आपको आंसर भी बताया जा रहा है, इसके अलावे डिटेल में डिस्कशन कराया जा रहा है। डिटेल में डिस्कशन से फ़ायदा क्या हो रहा है कि आप एक प्रश्न को सॉल्व करने के अलावे और पांच नए प्रश्नों को भी सॉल्व करने की स्थिति में पहुंच जाते हैं और किस प्रकार से प्रश्न आ सकते हैं उसके बारे में भी यहाँ बताया जा रहा है। और सबसे बात है कि यहाँ current affairs के भी क्वेश्चन को जोड़ा जा रहा है और वो भी डिस्कशन कराया जा रहा है और इंक्लूडेड बिहार के भी प्रश्न को आपको सॉल्व कराया जा रहा है। तो चलिए प्रैक्टिस संख्या 8 को सॉल्व करते हैं। और ये प्रैक्टिस सेट कहीं से उठाया गया मार्केट से नहीं, बल्कि मेरा मेहनत किया हुआ ये प्रैक्टिस सेट है, मेरा खुद हैंड रिटन प्रैक्टिस सेट आप सभी के बीच शेयर कर रहा हूँ, जिससे कितने ही बार bpsc PT का रिजल्ट हुआ है। इस जो सेट है इसका रिकॉर्ड है, डायरेक्ट प्रश्न लड़ते हैं क्योंकि हर एग्जाम में कुछ प्रश्न ट्रेडिशनल आते हैं जिस वो एक आइडिया आ जाता है कि इस तरह के प्रश्न आएंगे ही, तो आपको डायरेक्ट भी प्रश्न मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप 20 में से 15 सही करने का प्रयास करें, समझिए आपकी तैयारी अच्छी है। तो प्रैक्टिस संख्या 8 है, प्रैक्टिस सेट 8। पहला प्रश्न है, पूरा पाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन के क्या साधन थे? तो शिकार, जुआ, संगीत, घुड़सवार। तो सबसे पहले मैं आंसर बताऊं उसके पहले आप सभी के बीच बता दूं, पूरा पाषाण काल का जो काल था ये इससे भी प्रश्न आते हैं। तो पूरा पाषाण युग का काल कब से कब तक माना जाता था? पच्चीस लाख, पच्चीस लाख ईसा पूर्व से लेकर बारह लाख, बारह हजार, बारह हजार ईसा पूर्व बीसी, बिफोर क्राइस्ट, बीसी तक के काल को 25 लाख से लेकर 12,000 ईसा पूर्व के बीच के काल को पूरा पाषाण काल कहा जाता है। तो पूरा पाषाण काल में लोगों के मनोरंजन के लिए क्या साधन था? तो उस समय मनोरंजन का सबसे प्रमुख साधन था शिकार। शिकार उनकी आवश्यकताएं भी थी और मनोरंजन का साधन भी था। आवश्यकता इसलिए मामले में वे जंगली फल, कंद मूल और जंगली जानवरों को मारकर खाते थे, यही उनका भोजन भी था। इसी में उसका मनोरंजन भी होता था, शिकार जो करते थे, यही उसके मनोरंजन का मुख्य साधन था। अगला है, मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? मुजरिस जो कि संगम काल में काफ़ी प्रचलित बंदरगाह था, जिससे विदेश व्यापार होता था, वह किस राज्य से संबंधित था? तो मुजरिस बंदरगाह के बारे में बता दें आप, जब आंसर तब तक सोचें, चेर, चोल, पांड्य या कादम। मुजरिस बंदरगाह वर्तमान में जो है हमारा केरल राज्य में है, केरल राज्य में। अब आपको आइडिया आ गया होगा इसका ऑप्शन कौन होगा। वर्तमान जो केरल है उस केरल के, इस केरल के स्थान पर प्राचीन काल में कौन से वंश हुआ करते थे? तो वहाँ पर चेर वंश थे। चेर वंश का जो क्षेत्र था वर्तमान केरल का जो क्षेत्र है वहीं पर था। तो तो मुजरिस बंदरगाह चेर राजवंश के अंतर्गत था। अगला देखते हैं, मोहम्मद गोरी किस वंश का था? मोहम्मद गोरी किस वंश का था, उसका वंश क्या था? सबसे पहले ये जान लें कि मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था, तो अफगानिस्तान का था। अफगानिस्तान का गौर प्रांत का शासक था। मोहम्मद गोरी का पूरा नाम क्या था? शिहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी था। तो अब चलिए आंसर पे आते हैं, कौन सा वंश था? यामिनी, संसबनी, गुलाम या खिलजी? तो मोहम्मद गोरी का जो वंश था साथियों वो था यामिनी। मोहम्मद गोरी का वंश था क्या? यामिनी। अगला है, बहमनी साम्राज्य से सबसे अंत में कौन सा राज्य स्वतंत्र हुआ? बहमनी साम्राज्य जिसकी स्थापना कब हुई थी आप बता सकते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था। बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ सैंतालीस में। और एक प्रश्न, बहमनी साम्राज्य की स्थापना किस दिल्ली सल्तनत के शासक के दौरान हुई थी? तो मोहम्मद बिन तुगलक के दौरान हुई थी। तो इसी बहमनी साम्राज्य जिसकी स्थापना तेरह सौ सैंतालीस में हुई थी, किसने किया था? हसन गंगू, जिसने अपना नाम बाद में क्या रखा? अलाउद्दीन हसन बहमन शाह। बहमनी साम्राज्य की स्थापना जो हसन गंगू ने किया था, बाद में हर साम्राज्य का एक डिक्लाइन फेज आता है, उसी तरह बहमनी साम्राज्य भी टूट गया। और कितने में टूटा? पांच छोटे छोटे राज्यों में टूट गया। ये पांच छोटे छोटे राज्य टूटे तो सबसे बाद में कौन टूटा? यहाँ पूछ रहा है सबसे बाद में, यानी सबसे अंत में कौन स्वतंत्र हुआ? सबसे अंत में स्वतंत्र हुआ था जो पांच प्रांत, उसका नाम सुन लें पहले, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर, बीदर और बरार। ये पांच नाम थे, पांच राज्य अलग हुए थे। इसमें सबसे अंत में हुआ था बीदर। सबसे अंत में कौन हुआ था? बीदर, ऑप्शन डी। और सबसे पहले अगर पूछा जाए, सबसे पहले तो बरार। सबसे पहले कौन सा राज्य स्वतंत्र हुआ था? बरार। और सबसे बाद में बीदर। यहाँ से दो प्रश्न बन जाएंगे। बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी पूछा जाए वहां से भी आप कर पाएंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? मतलब किसका कार्यकाल सबसे लंबा रहा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष में, मतलब आज़ादी के पहले? तो इसमें अबुल कलाम आज़ाद, दादा भाई नौरोजी, डब्ल्यू सी बनर्जी या वल्लभ भाई पटेल। आपको ऑप्शन के अनुसार आंसर चुनना है। तो सबसे पहले बता दें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अध्यक्ष हुआ करते थे वो प्रत्येक साल में नए नए अध्यक्ष चयनित किए जाते थे आपस में कांग्रेस का सम्मेलन में। लेकिन एक ऐसे भी इन चारों में से हैं जिनका कि लगातार वो पाँच सालों तक अध्यक्ष रहे, तो वही सबसे लंबे समय तक अध्यक्ष रहे। तो आपको यहाँ पर आप समझ गए होंगे किन के बारे में बात कर रहे हैं। जी हाँ, 1940 से 45 के बीच अध्यक्ष कौन रहे थे? शायद आपको कुछ आ रहा होगा दिमाग में। 40 से 45 के बीच कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो अबुल कलाम आज़ाद। इतने लंबे समय तक कैसे रह गए प्रत्येक साल जबकि चुनाव होता है? तो इसके पीछे भी रीजन था, आपको याद होना चाहिए। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन भी चल रहा था और दूसरी बात सेकेंड वर्ल्ड वार का भी ये फेज था। तो बहुत ही विपरीत परिस्थिति से देश गुजर रहा था। हमारे नेतागण को गिरफ्तार करके बड़े-बड़े नेताओं को जेल के अंदर डाल दिया गया था। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कोई बाहर थे ही नहीं, इसीलिए अबुल कलाम आज़ाद 1940 से 45 तक लगातार कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहे। इसलिए कांग्रेस के अध्यक्ष सबसे अधिक समय तक कौन बने रहे? तो अबुल कलाम आज़ाद। चलिए अगला देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधित्व हेतु प्रावधान किया गया है? लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय यानी एंग्लो इंडियन के लिए कितनी सीटें हैं? दो सीटें। दो सीटें एंग्लो इंडियन के लिए आरक्षित है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत आरक्षित है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, तो इसका राइट आंसर बता दूं आपको, राइट आंसर अनुच्छेद 331 है। आर्टिकल 331 के तहत ही लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के दो सदस्यों का मनोनयन किया जाता है। इसी में आपको एक प्रश्न आ सकता है, ये तो मैंने लोकसभा के बारे में कहा कि राज्यसभा, राज्यसभा नहीं विधानसभा, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विधानसभा में, विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन, विधानसभा में कितने होते हैं? एक, लोकसभा में दो, विधानसभा में एक। राज्यों के विधानसभाओं में एक एंग्लो इंडियन सदस्य को मनोनीत करने का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो वो अनुच्छेद ये हो जाएगा three three three, triple three, तीन सौ तैंतीस। तो ठीक है, लोकसभा में 331 के तहत और विधानसभा में 333 के तहत, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है? मेघालय, केरल, हरियाणा या गोवा? आप आंसर बताएं, तब तक आपको बता दें समान नागरिक संहिता के बारे में। समान नागरिक संहिता जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में है, आर्टिकल 44 में। आपसे ये भी प्रश्न पूछा सकता है, समान नागरिक संहिता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 44। ये नीति निर्देशक तत्वों की श्रेणी में शामिल होने वाला अनुच्छेद है। तो समान नागरिक संहिता को लागू करने का सरकार को प्रयास करना चाहिए, ऐसा कहा गया है अनुच्छेद 44 में। लेकिन किसी राज्य ने ऐसा किया नहीं है। भारत के सिर्फ एक राज्य ने ऐसा किया है, वो राज्य कौन है साथियों? गोवा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गोवा। समान नागरिक संहिता लागू करने वाला ये भारत का एकमात्र इकलौता राज्य है गोवा। अगला है, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो सबसे पहले आप ये जान लें, राष्ट्रपति का प्रावधान कहाँ से लिया गया है। राष्ट्रपति का प्रावधान ही हम लोग जिस देश से लिए हैं तो महाभियोग का प्रावधान भी वहीं से लिए होंगे। तो निश्चय ही आप समझ गए होंगे राइट आंसर क्या होगा, अमेरिका, जापान, पूर्व सोवियत संघ या आयरलैंड। तो हम लोग राष्ट्रपति का प्रावधान जो है अमेरिका से लिए हैं, तो महाभियोग भी कहाँ से हो जाएगा? अमेरिका से। राइट आंसर ए। चलिए, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर होता है? हम जानते हैं कि वायुमंडल को पांच विभिन्न परतों में बांटा गया है। तो आपको पूछे वायुमंडल का घनत्व, सबसे ज़्यादा घनत्व किस मंडल में पाया जाता है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल या आयन मंडल में? तो वायुमंडल का सबसे ज़्यादा जो डेंसिटी होता है, घनत्व होता है, वो सबसे निचली परत में पाया जाता है, निचला मंडल में पाया जाता है। यानी निचला मंडल में कौन हो गया? क्षोभ मंडल। ए नंबर इसका राइट आंसर होगा। अगला है मानसून। मानसून से हमारे देश में वर्षा होती है मानसून पवनों के कारण। तो मानसून जो शब्द है, तो मानसून किस भाषा का शब्द है? अरबी, अंग्रेजी, फ्रेंच या स्पेनिश? मानसून किस भाषा से संबंधित शब्द है और कहाँ से लिया गया, किस भाषा से? तो इसका राइट आंसर होगा अरबी। आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, भारत में जो वर्षा होती है वो किस पवन से होती है? तो मानसून पवन से। मानसून में कौन सा पवन? दक्षिण, दक्षिण पश्चिम मानसून, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून जिसको कहते हैं। और उसी से भारत में मैक्सिमम बारिश होती है, वर्षा होती है। पहला मानसून कब आता है इंडिया में, कहाँ आता है, ये भी पूछा सकता है। तो केरल में आता है। मानसून की पहली बारिश कहाँ होती है? केरल में। और कब आता है, इसका जो एवरेज टाइम है वो पाँच जून। प्रत्येक साल पाँच जून को भारत में मानसून आने का टाइम है। एक दो दिन, दस पाँच दिन, सप्ताह भर आगे पीछे भी हो जाता है। वो मानसून में कुछ कह सकते हैं, कुछ अन्य चक्रवात का या अलग-अलग प्रभावों के कारण।
तो पहला मानसून केरल कब आता है? पाँच जून। इस मानसून को क्या कहते हैं? दक्षिण पश्चिम मानसून। और प्रश्न था मानसून किस भाषा का शब्द है? तो अरबी भाषा का शब्द है। चलिए आगे, बिहार में पहली चीनी मिल स्थापित हुई कहाँ पे? आपसे पूछा जाए बिहार की पहली चीनी मिल, बिहार से संबंधित प्रश्न है। पहली चीनी मिल मरहोरा, बेतिया, मोतिहारी या पटना। तो सबसे पहला जो चीनी मिल 1904 में स्थापित हुआ था बिहार में, और वो जगह क्या था? मरहोरा। कहीं कि आपको मढ़ोरा भी मिलेगा, तो आप कंफ्यूज नहीं होना, आंसर वही होगा ए नंबर। अगला है, भारत में अज्ञात सैनिकों का स्मारक है। अज्ञात सैनिकों का स्मारक किसे कहा जाता है? Gateway of India, Jallianwala Bagh, India Gate या सप्तमूर्ति। अज्ञात सैनिकों का स्मारक, साथियों अज्ञात सैनिकों का स्मारक किसे कहा जाता है जरूर बताएं आप। Gateway of India, Jallianwala Bagh, India Gate या सप्तमूर्ति। तो इसका राइट आंसर होगा इंडिया गेट। इंडिया गेट क्यों? क्योंकि इंडिया गेट में जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था और उसमें उस समय भारत में अंग्रेजों का शासन था, तो प्रथम विश्व युद्ध में भारत को भी शामिल कर लिया गया था। तो जो भारतीय ब्रिटिश सेना में शामिल थे उनकी कह सकते हैं वो शहीद हुए थे, उन वो, वो उन्होंने अपने प्राण को न्यौछावर कर दिया था ब्रिटिश किंगडम के नेतृत्व में युद्ध में लड़ते हुए फर्स्ट वर्ल्ड वार में। और अफगान युद्ध में भी काफ़ी भारतीय सैनिक गए थे ब्रिटिश नियंत्रण में जब भारत था उसमें, तो उनके और बहुत सारे अंग्रेज सैनिक भी मारे गए थे। तो उन सबके स्मृति में अंग्रेजों ने इंडिया गेट का निर्माण करवाया था, इंडिया गेट का। और सैनिकों का नाम तो मिलता नहीं है, दस हजार से भी ज़्यादा सैनिक शहीद हुए थे, इतने सैनिकों का नाम मिलना मुश्किल है, इसीलिए एक स्मारक बना दिया अज्ञात तरीके से, जो वहाँ पे शहीद हुआ अज्ञात नाम के अनुसार, इसीलिए इसे अज्ञात सैनिकों का स्मारक कहा जाता है, क्योंकि सैनिकों का नाम ज्ञात नहीं था। तो इंडिया गेट, इंडिया गेट का दूसरा नाम भी आपको याद रखना चाहिए, अखिल भारतीय युद्ध स्मारक भी कहा जाता है। अखिल भारतीय युद्ध स्मारक पूछा जाएगा अखिल भारतीय युद्ध स्मारक किसका नाम है, तो इंडिया गेट का ही दूसरा नाम है। इंडिया गेट का पहले का नाम क्या था अंग्रेजों के समय में, इसे भी आपको याद रखना चाहिए, किंग्सवे। किंग्सवे। इंडिया गेट का जो पहला नाम था अंग्रेजों ने जो रखा था किंग्सवे। तो इंडिया गेट का नाम भारत जब गुलाम था उसमें क्या था पूछा जाएगा तो किंग्सवे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? अगर अंतरिक्ष यात्री स्पेस से फोटो ले, इमेज ले, स्काई का, आकाश का, तो वो कैसा दिखाई देगा? हम लोगों को जैसे आकाश नीला दिखाई देता है यहाँ से, लेकिन जब अंतरिक्ष यात्री वहाँ से फोटो लेता है तो उसे वो काला दिखाई देता है। राइट आंसर क्या होगा? सी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, ब्लैक। अगला प्रश्न है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? मैनोमीटर से द्वारा किसकी माप की जाती है? वायु दाब, गैसों का दाब, द्रवों का घनत्व या दूरी? तो मैनोमीटर से किसकी माप की जाती है? राइट आंसर आपका होगा बी, गैसों का दाब। मैनोमीटर से हम लोग गैसों के दाब को मापते हैं। वायु दाब और गैसों का दाब में कंफ्यूजन नहीं होना है। वायु दाब को हम लोग किससे नापते हैं? बैरोमीटर से। वायु दाब को नापने के लिए बैरोमीटर आता है और गैसों का दाब को मापने के लिए आपसे पूछा जाएगा तो मैनोमीटर हो जाएगा। अगला है, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितनी है? आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितनी है? पाँच, नौ, सात, सोलह। तो सबसे पहले आवर्त क्या होते हैं? आधुनिक जो आवर्त सारणी है, पढ़ते हैं जहाँ तत्वों को वर्गीकरण किया गया है, उसमें ऐसे जो कह सकते हैं कि जो आपका क्षैतिज रेखाएं होती है, यहाँ पे जो क्षैतिज रेखाएं हैं और एक तरह से होता है ऊर्ध्वाधर, जिसको हॉरिजेंटल कहते हैं। तो ये जो हॉरिजेंटल है, ये जो कॉलम है, कॉलम को हम लोग वर्ग कहते हैं। ये सारे हो गए वर्ग, ये सारे हो गए वर्ग। जो इधर वाला है इसी को कहते हैं आवर्त। तो इस इधर वाले को क्या कहते हैं? आवर्त। क्षैतिज वाले को आवर्त कहते हैं। तो इस तरह आवर्तों की संख्या कितनी है? तो हमारा जो अभी आवर्त सारणी है, आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या हमने इधर वाला ये सब जो है, इधर वाले का जो आपका क्षैतिज रूप में है, तिरछा है, तो ये है सात। यह कितना? सात। राइट आंसर सी हो जाएगा सात। अगर आपसे यही पूछा जाएगा आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी है, वर्ग हो गया ये वाला जो आपका परपेंडिकुलर है, तो ऊर्ध्वाधर है, लंबवत है, तो इस, इसका कितनी होगी संख्या? इसकी संख्या सोलह है, सोलह। अगर वर्गों की संख्या पूछी जाएगी तो सोलह, और अगर आवर्त की पूछी जाएगी तो सात। मिलीबग जो एक बीमारी है किस फसल से संबंधित है? मिलीबग नामक बीमारी किस फसल में होती है? सरसों में, आम में, गेहूं में या बैंगन में? तो मिलीबग जो बीमारी होती है वो आपका क्या होता है कि बहुत सारे कीड़े मिलकर एक जगह एकदम संयुक्त हो जाते हैं और फसलों को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। तो मिलीबग जो सबसे ज़्यादा होता है वो आपका सरसों में होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। अगला है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? हमारे शरीर में जो पसलियाँ होती है वो कितने जोड़े होते हैं? तो टोटल हमारा चौबीस पसलियाँ होती है, दोनों साइड बारह बारह करके।
एक साइड बारह लेफ्ट में, फिर राइट में बारह, यानी चौबीस होती है। तो जोड़े कितने हो गए? बारह जोड़े, बारह जोड़े, राइट आंसर ए हो जाएगा। किसी किसी का ए, एक पसली ज़्यादा भी होता है, लेकिन वो बहुत रेयर केस में कहा जाता है पाँच सौ में एक व्यक्ति ऐसा हो सकता है जिसको पसलियों की संख्या दोनों साइड कह सकते हैं कि चौबीस के जगह पच्चीस हो जाए, कहीं पे एक साइड उसका तेरह हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहार और उड़ीसा को बंगाल से कब अलग किया गया? बिहार और उड़ीसा को बंगाल से कब अलग किया गया था? पहले बंगाल का ही भाग हुआ करता था बिहार और उड़ीसा, उसे अलग कर दिया गया था और फिर बंगाल से तीन राज्य निकले, बिहार, उड़ीसा, बंगाल, तीन राज्य बन गए। तो कब हुआ था? हम सभी जानते हैं बिहार राज्य का गठन कब हुआ था, बंगाल से अलग करके हम लोग उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ बारह, और वो डेट भी हम लोगों ने देखा है पिछले वीडियो में, जो कि बिहार दिवस हम लोग मनाते हैं, वो आप कमेंट में बताएंगे कि बिहार दिवस कब मनाया जाता है। पिछले ही प्रैक्टिस सेट में हम लोगों ने सॉल्व किया है। बिहार और उड़ीसा को बंगाल से कब अलग किया गया? उन्नीस सौ बारह। अगला है, पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस वर्ष हुआ था? गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में ही हुआ था। उनका बचपन पटना में ही बीता था, जो सिखों के दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, जिन्होंने खालसा पंथ की नींव रखी थी। और एक तरह से कह सकते हैं सिखों के धर्म, प्रतिष्ठा, मान सम्मान के लिए उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया और अपने कह सकते हैं सिखों को एक अलग पहचान दिलाई, उन्हें एक अलग शक्तिशाली कौम के रूप में स्थापित किया गुरु गोविंद सिंह ने। तो उनका जन्म पटना में हुआ था। ये भी पूछा जन्म कहाँ हुआ था? पटना में। बचपन कहाँ बीता? पटना में। लेकिन कब हुआ था, किस साल? तो वो था हमारा सोलह सौ छियासठ में हुआ था। आज का अंतिम प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट प्रश्न आपके सामने आ गया है। कौन सा देश हाल ही में अपनी मुद्रा कुना, उस देश की मुद्रा क्या थी? कुना, कुना से यूरो में बदल गया और यूरोजोन का बीसवां सदस्य बना। यूरोजोन का बीसवां सदस्य बना। कौन सा देश अभी हाल ही में, और उसकी जो मुद्रा क्या थी? कुना, उसको बदल दिया और यूरो को अपना लिया और यूरोजोन का बीसवां सदस्य बन गया। तो आप आंसर जरूर सोचें, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, सर्बिया या रोमानिया। इसके पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि यूरोजोन क्या है। साथियों, यूरोपीय यूनियन का नाम आपने सुना होगा, जिसे शॉर्ट में ईयू बोलते हैं, ईयू। यूरोपीय यूनियन में अभी सत्ताईस देश हैं, पहले अट्ठाईस था, लेकिन अब ब्रिटेन यहाँ पे नहीं है, ब्रिटेन अलग हो गया। कब? इकतीस जनवरी दो हज़ार बीस को ब्रिटेन यूरोपीय यूनियन से अलग हो गया, जिसके कारण अट्ठाईस के जगह अब यहाँ पर कितने मेंबर हैं? सत्ताईस। तो ये जो सत्ताईस मेंबर हैं, इनमें से उन्नीस लोग पहले, यानी अब बीस हो गए, बीस लोग क्या करते हैं, एक अपना सामूहिक मुद्रा चलाते हैं, उस मुद्रा को ही यूरो बोलते हैं, यूरो मुद्रा चलाते हैं ये। इन देशों में, यानी ये जो बीस देश हैं, यहाँ पे जो कारोबार होता है उसके लिए इनका जो पौंड है, डॉलर, यहाँ उपयोग अपने अपने देश की मुद्रा उपयोग नहीं कर रही है, बल्कि वो सब यूरो में ही लेन देन कर रहे हैं। इससे क्या तो व्यापार को बढ़ावा मिलता है। जैसे मान लीजिए अब क्रोएशिया जो था, इसका राइट आंसर साथियों क्रोएशिया होगा। ये जो देश है, इन्हें कुना, कुना को क्या किया, अपने उसके देश की मुद्रा उसे हटा दिया। अब वो यूरो से कारोबार करेंगे, यानी दूसरे देश के भी लोग आएंगे, यूरो में सामान लेके जाएंगे, यूरो में पेमेंट करेंगे, और क्रोएशिया वाले अभी दूसरे देश में जाएंगे जिन्होंने यूरो जोन के मेंबर हैं, वो जाके वहाँ यूरो में ही पेमेंट करेंगे। जैसे इंडिया का किसी दूसरे देश से व्यापार है, अमेरिका से, तो डॉलर में पेमेंट करना होता है, अमेरिका को इंडिया में आके रुपया में पेमेंट करना होता है। तो इस प्रकार का झंझट नहीं रहेगा। दोनों देश से अगर एक ही मुद्रा अपना लेंगे तो व्यापार में सहूलियत होगी और व्यापार में वृद्धि होगी। तो यहाँ पर दो ही देश नहीं बल्कि बीस देश यूरो जोन में टोटल अभी सत्ताईस, यूरोपीय यूनियन में सत्ताईस देश हैं, जिसमें बीस लोग ही, बीस देश ही यूरो जोन के मेंबर हैं, यानी जो सात हैं वो अपने अपने मुद्रा को रखे हुए हैं, उन्होंने उसे छोड़ा नहीं है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, यूरोपीय यूनियन में सत्ताईस देश हैं, सभी ने यूरो मुद्रा को नहीं अपनाया है, यूरो मुद्रा को सिर्फ बीस देशों ने अपनाया है। तो अंतिम जो अभी नया देश बना है, बीसवां सदस्य बना है यूरो जोन का, उसे उस देश का नाम है क्रोएशिया, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा क्रोएशिया, क्रोएशिया। तो यूरोपीय यूनियन के ही बीस देश जो कि यूरो को अपने व्यापार में उपयोग करते हैं, यूरो मुद्रा को, उसे ही यूरो जोन या यूरो क्षेत्र कहा जाता है। ये था साथियों आज के इम्पोर्टेंट प्रश्न। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। Thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1. आप चाहते हैं कि आपको इस प्रकार प्रैक्टिस सेट पर डे मिले, एग्जाम तक मिले, आपकी तैयारी अच्छी हो, आप चैनल पे नए हैं तो जरूर से जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को भी शेयर करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके एग्जाम में। Thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1. धन्यवाद।